गाइस, इनसे मिलिए, ये है तीन कुर्ते और एक साइकिल वाले आईआईटी के एक्स प्रोफेसर आलोक सागर, जो पिछले बत्तीस सालों से ऐशो आराम की जिंदगी छोड़कर मध्य प्रदेश के आदिवासी गांव में रह रहे हैं। ये यहाँ आदिवासी बच्चों को पढ़ाते हैं और पेड़ लगाते हैं। अब तक ये पचास हजार से भी ज्यादा पेड़ लगा चुके हैं। आलोक आरबीआई के एक्स गवर्नर रघुराम राजन के टीचर भी रह चुके हैं। गाइस, इन जैसे लोगों के लिए एक लाइक तो बनता है। इस फोटो में मौजूद लड़की ने अपने दोस्तों को ये फोटो भेजकर कहा, इस फोटो में मेरे पीछे जो माली पौधे को पानी दे रहा है उसे एडिटिंग से हटा दो। फिर इसके दोस्त ने एडिटिंग करके इसे जो कमाल का संदेश दिया है वो तो आप समझ ही गए होंगे, बिना माली के ये पेड़ पौधे वीरान हैं। गाइस, इस तस्वीर को देखिए, ये गंदे शक्ल वाली चीज एक मछली है। जी हाँ गाइस, इस मछली को दुनिया की सबसे बदसूरत मछली माना जाता है। इस मछली का नाम ब्लॉब फिश है। अब कमेंट करके बताइए, क्या आपको भी ये मछली गंदी और बदसूरत लगी? आपने आज से पहले गाइस कई सारी पेंटिंग्स देखी होगी, लेकिन इस पेंटिंग को ध्यान से देखिए, ये बेहद ही अलग है, क्योंकि ये पेंटिंग दुनिया की सबसे रियलिस्टिक पेंटिंग है, यानी ये सामने से बिल्कुल रियल लगती है। इस पेंटिंग को बहुत ही बारीकियों से बनाया गया है और इस पेंटिंग को बनाने वाले का नाम लैंग जोन्स है। कजाकिस्तान में कंचाली गांव के लोग अक्सर सोते हुए ही नजर आते हैं। बताया जाता है कि इस गांव में यूरेनियम की काफी जहरीली गैस निकलने के कारण ऐसा होता है। यहाँ के लोग कहीं भी और कभी भी सो जाते हैं। इस गांव को स्लीपी होलो भी कहते हैं। क्या कमाल की जगह है। इंदौर में रहने वाले अनुभव दुबे चाय सुट्टा बार के मालिक हैं, जिन्होंने केवल 21 साल की उम्र में चाय बेचकर 100 करोड़ का टर्नओवर पूरा किया। शुरुआत में इनके पास मार्केटिंग के लिए पैसे नहीं थे, तब इन्होंने अपने दिमाग का इस्तेमाल किया और लड़कियों की हॉस्टल के सामने अपनी चाय की दुकान खोली, जिससे लड़कियों के चक्कर में लड़के इनकी दुकान पर चाय पीने आए। गाइस, क्या कमाल का आइडिया था और वाकई में इस आइडिया ने कमाल किया।
प्राण जाए पर पल्स ना जाए।
दीवाना प्राण जाए।
गाइस, इस ऐड को आपने काफी बार टीवी पर देखा होगा। ये ऐड एक रुपए वाली कैंडी पल्स की है और काफी लोगों की फेवरेट बन चुकी है। लेकिन क्या आपको पता है, इस चॉकलेट ने महज आठ महीनों में सौ करोड़ की बिक्री पार की है और दो सालों में तीन सौ करोड़ की बिक्री। इसके अंदर का स्वाद काले नमक की तरह होता है, जो कि सबको बेहद पसंद है। और क्या आपने कभी इस कैंडी को ट्राई किया है? कमेंट करके जरूर बताना। गाइस, आपने कभी ना कभी ऑनलाइन सामान ऑर्डर किया ही होगा, चाहे वो कुछ भी क्यों ना हो। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या कभी आपने गाय भैंस ऑर्डर किया है, तो आपका जवाब ना ही होगा। गाइस, मिलिए आईआईटी की इन दो लड़कियों नीतू यादव और कृति जांगरा से, जिन्होंने ऑनलाइन गाय और भैंस बेचकर भारत का पहला प्लेटफॉर्म बनाया। आज इस स्टार्टअप की वैल्यू पाँच सौ पैंसठ करोड़ रुपए है। गाइस, मुझे तो ये लड़कियां और उनकी सोच काफी कमाल की लगी।
गाइस इमेजिन कीजिए कि आप एक सुपरमार्केट में हैं और आपको सामान चुराते हुए किसी ने देख लिया, उसके बाद क्या होगा? शायद आप पुलिस स्टेशन में, क्योंकि नॉर्मली यही होता है। लेकिन गाइस इन सबसे अलग एक ऐसा सुपरमार्केट है जहां आप कुछ भी चुरा सकते हैं और कोई देख कर भी आपको कुछ नहीं कहेगा। अगर आप वॉलमार्ट में चोरी करते हैं तो उनके एम्प्लॉयज आपको देख कर भी कुछ नहीं कहेंगे और आपको जाने देंगे। वॉलमार्ट का कहना है कि अगर वो उनके ग्राहकों को चोरी करते समय पकड़ लें तो वो वापस कभी नहीं आएंगे और वे वैसा नहीं चाहते। उनके लिए हर एक ग्राहक इंपॉर्टेंट है। दोस्तों इस तस्वीर को देखिए, ये तस्वीर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है और इस तस्वीर को सबसे बेस्ट होने का अवार्ड मिल चुका है, जिसमें ये हिरण अपने बच्चों को बचाने के लिए खुद शिकार बन जाती है। इस फोटो को खींचने वाले एलिसन बुटीक फोटो खींचने के बाद कई दिनों तक स्ट्रेस से बाहर नहीं आ पाए थे। गाइस माँ अपने बच्चों के लिए कुछ भी कर सकती है, चाहे वो इंसान हो या फिर जानवर। माँ के लिए एक लाइक तो ज़रूर बनता है। फोटोग्राफर केविन कार्टर द्वारा ली गई ये फोटो दुनिया की सबसे दुखी फोटो है। इसमें ये बच्चा भूख से तड़प रहा था और एक गिद्ध इसके मरने का इंतजार कर रहा था। केविन ने बच्चे को बचाने की बजाय फोटो खींच ली। बेशक इस फोटो के लिए उन्हें कई सारे अवार्ड्स मिले, लेकिन जब केविन को अपनी गलती का एहसास हुआ तो उसने आत्महत्या कर ली। गाइस लास्ट में मैं आपको सब्सक्राइब करने के लिए बिल्कुल नहीं कहूंगा, क्योंकि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप खुद ब खुद सब्सक्राइब कर देंगे, वरना मेरे बोलने के बाद भी नहीं करेंगे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।